सीरियल गुम है किसी के प्यार में में अब सई पहुँच चुकी है विराट के घर के अंदर चवान हाउस में हमने आपको पहले ही बता दिया था कि सई और विराट के बीच में होगा काफी जादा आर्गुमेंट जिसके बाद सई करेगी एंट्री चवान हाउस के अंदर और यहाँ पर सई की एंट्री करवाने वाला कोई और नहीं बलकि विनायक होगा क्योंकि विनायक ने आकर बोल दिया था सई को गेट पर देखकर की एंजल आंटी आप आ गई और ऐसे में सई अंदर एंटर होकर विनायक को प्यार करती हुई नजर आएगी और वही हुआ भी सई विराड को इंकार कर दिया कि मैं तुम्हारी कोई बात नहीं मानने वाली हूँ क्योंकि यहाँ पर मैं एक मा के नाते पर आई हूँ मैं सर्फ और सर्फ बीनू यानि विनायक के लिए आई हूँ अब आकर विनायक का पूरा ध्यान रखकर उसको खाना खिला कर उसको सही करक जब सई जाने लगती है तो ऐसे में विराड का गुस्सा सई पर फूटता है और विराड ये कहता है कि तुम अब सत्या की बीबी हो ना तो उसी के घर में रहो हमारे घर में तुम क्यों आ रही हो तुमारा कोई अधिकार नहीं है इस घर के अंदर आने का लेकिन ऐसे में सई देगी जोरदार तमाचा विराड के मुँपर रख कर जी हाँ सई कहेगी कि मैं विनायक की मा हूँ और मुझे इस घर के अंदर आने से कोई नहीं रोक सकता अगर हिम्मत है तो रोक कर दिखाओ जिस तरह से मैं तुम्हें तुम्हारी बेटी से दूर नहीं कर रही हूँ उससे मिलने से नहीं रोक रही हूँ वैसे ही तुम भी मुझे विनायक से मिलने से नहीं रोक सकते और अगर तुमने ऐसा करने की कोशिश की या अगर ऐसा किया तो इसका नतीजा तुमें भुगत ना होगा फुल गुसे में ये बात बोलती है विराज को सही लेकिन विराज कहता है कि मैं भी देखता हूँ तुम विराज से कैसे मिलती हो और ऐसे में साई खिचा कर जोरदार तमाचा रख कर देगी विराट के मुँपर और कहेगी कि तुमने कभी जिंदगी में रिष्टे निभाने सीखे हैं क्योंकि विराट लगा रहा होगा साई पर इल्जाम कह रहा होगा कि तुमें तो रिष्टों की एहमियत नहीं पता और ऐसे में साई कह देगी कि तुम से सर्टिफिकट लूँगी जिस इंसान ने अपना खुद का एक रिष्टा नहीं संभाला वो मुझे बताएगा कि रिष्टों की एहमियत क्या होती है वैल दोस्तो अब लग रहा है कि साई और विराट के बीच में नई जंग की शुरूआ बात होने वाली है क्या कहेंगे आप कमेंट्स में जरूर लिखें वीडियो को लाई को शेयर करना आप ना भूलें